Hey everyone, welcome back to my YouTube channel Saini learning classes. मैं हूं आपके एजुकेटर Neha saini. तो आज हम टॉपिक कंप्लीट करने वाले हैं आपका phosphoglyceride. phosphoglyceride अब होते क्या हैं? ये एक तरह के स्ट्रक्चर लिपिड्स होते हैं। सो स्ट्रक्चर लिपिड्स क्या होते हैं? Structure lipids are fat that are synthesize from mixture of long chain and medium chain fatty acid. ठीक है, यानी कि जो स्ट्रक्चर लिपिड हैं तो ये कहाँ से सिंथेसाइज होते हैं? ये जो लॉन्ग और मीडियम चेन होती है फैटी एसिड के, वहाँ से सिंथेसाइज होते हैं। ठीक है, इसी तरह से एक एग्जांपल है इसका phosphoglyceride. phosphoglyceride जिसको हम ग्लिसरोफोस ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड और ग्लिसरॉल बेस्ड फॉस्फोलिपिड्स भी बोलते हैं। ठीक है, there are main components of biological membrane. ये क्या होते हैं? बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन के मेन कंपोनेंट्स होते हैं। Phosphoglyceride are type of lipid molecule. Phosphoglyceride क्या होते हैं? टाइप होते हैं लिपिड मॉलिक्यूल के, present in cell membrane of eukaryotic and prokaryotic cell. आपने सेल मेम्ब्रेन देखी होगी बच्चों, तो वो जो सेल मेम्ब्रेन है, वो जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, उसको बनाने के लिए जो लिपिड मॉलिक्यूल यूज़ होते हैं उसी में एक टाइप होता है phosphoglyceride. ठीक है, दोनों में यूज़ होती है कि यूकैरियोटिक में भी और प्रोकैरियोटिक में भी। It contains two fatty acids. ये दो फैटी एसिड्स कंटेन करता है, इसके साथ साथ ग्लिसरॉल मॉलिक्यूल और फॉस्फेट होता है। ये देखिए, ठीक है, ये क्या है? phosphoglyceride की स्ट्रक्चर है। ये ग्लिसरॉल मॉलिक्यूल है, दो फैटी एसिड्स है, फॉस्फोरिक एसिड थर्ड वाले कार्बन के साथ अटैच होता है, उसके साथ अमाइनो अल्कोहल अटैच होता है। ठीक है, glycerol is a third carbon alcohol. Glycerol क्या है? थर्ड कार्बन अल्कोहल है। ये देखो, ठीक है, यहाँ पे क्या होता है आपका अमाइनो अल्कोहल अटैच होता है फॉस्फेट के साथ। ठीक है, in which the first and second carbon is bonded to fatty acid. जो फैटी एसिड है यानी कि जो ग्लिसरॉल है, यहाँ पे देखो वो तो क्या है, फर्स्ट और सेकंड कार्बन के साथ कौन अटैच है? फैटी एसिड अटैच है। ठीक है, थर्ड वाले के साथ आपका क्या है, फॉस्फोरिक एसिड अटैच होता है विद अल्कोहल। क्लियर हुई इतनी चीज़? यहाँ पे देख लीजिए, देख लीजिए। ठीक है, यहाँ पे जो थर्ड वाला है ये देखिए आर वन और are to आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। ठीक है, यानी कि ये क्या है, एल्केन्स है, अल्काइल ग्रुप्स है। यहाँ पे जो ये एक्स है, यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे डिफरेंट स्ट्रक्चर के हिसाब से यहाँ पे अल्कोहल अटैच होता है। ओके, क्लियर बच्चा? ठीक है, यानी कि ये दो फैटी एसिड चेन्स कंटेन करता है, एक ग्लिसरॉल का मॉलिक्यूल होता है, एक फॉस्फेट होता है, एक अमाइनो अल्कोहल होता है। Clear? Carbon is bonded to fatty acid chain by ester bond. Ester bond से अटैच्ड होते हैं। Third carbon is attach to phosphate. जो थर्ड कार्बन है ग्लिसरॉल का वो किससे अटैच है? फॉस्फेट से अटैच है। ठीक है, यानी कि ग्लिसरॉल के कार्बन वन और टू के साथ फैटी एसिड अटैच होता है, थर्ड कार्बन के साथ फॉस्फेट ग्रुप अटैच होता है, उसके साथ ही अमाइनो अल्कोहल का अटैचमेंट होता है। ठीक है, ये पूरी स्ट्रक्चर मिलकर के क्या बनाती है, phosphoglyceride बनाती है। Okay, Phosphoglyceride है हाइड्रोफोबिक एंड हाइड्रोफिलिक डोमेन। इनके पास क्या होता है, दोनों तरह के डोमेन्स होते हैं, हाइड्रोफोबिक भी और हाइड्रोफिलिक भी, ठीक है। पोलर हेड होते हैं, नॉन पोलर टेल होती है, यानी कि जो इनका पोलर होता है ये क्या है, पोलर हेड होता है, नॉन पोलर क्या आती है, इनके टेल होते हैं। इस तरह के लिपिड की स्ट्रक्चर देखी है ना प्लाज्मा मेम्ब्रेन में, यही है, इनके पोलर क्या आते हैं, हेड होते हैं, और नॉन पोलर क्या आते हैं, टेल्स होते हैं। तो ये हाइड्रोफिलिक और हाइड्रोफोबिक दोनों होते हैं। स्ट्रक्चर कंपोनेंट्स होते हैं मेम्ब्रेन के, इमल्सिफाइंग एजेंट की तरह भी ये यूज़ होते हैं, ये इसके फंक्शंस में आ जाएगा पॉइंट। ओके, इसको मैंने लिख भी रखा है वहीं पर। Suspended in water they spontaneously rearrange into ordered structure. अगर ये सस्पेंडेड हो जाते हैं वाटर में तो ये एकदम से रीअरेंज हो जाते हैं ऑर्डर स्ट्रक्चर में, ठीक है। अगर मान लो पानी के अंदर ये सस्पेंडेड हो गए, यानी कि अलग अलग भी हो गए, तो उसके बाद भी एकदम से क्या हो जाते हैं, ऑर्डर्ड में रीअरेंज हो जाते हैं, ठीक है। हाइड्रोफोबिक ग्रुप टू सेंटर, इनका जो हाइड्रोफोबिक ग्रुप होता है वो सेंटर में होता है, हाइड्रोफिलिक ग्रुप टू वाटर, और हाइड्रोफिलिक ग्रुप जो होता है वो पानी की तरफ होता है, यानी कि जहाँ पे पानी के कांटेक्ट में आए, ठीक है। Basis of membrane structure, membrane मतलब जो बेस है, जो मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर का जो बेस है जिससे वो बनने वाली है, उसका ये क्या होता है, यही बेसिकली बेस है। इसी फॉस्फोग्लिसराइड से प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो सेल मेम्ब्रेन है वो बनने वाली है। ओके, क्लियर इतनी चीज़। यहाँ पे देखिए एक एग्जाम्पल भी दिया गया है लेसिथिन फॉस्फोलिपिड का। ओके, तो यहाँ पे पोलर और नॉन पोलर दिए गए हैं। पोलर क्या है, हेड है, और नॉन पोलर क्या है, ये टेल है। ओके, यहाँ पे जो अल्कोहल यूज़ किया गया है वो क्या है, कोलिन है। ओके, और ये क्या है, लेसिथिन फॉस्फोलिपिड की स्ट्रक्चर है। Phospholipid are the most numerous phospholipid molecule found in the cell membrane. जो phosphoglycerides होते हैं वो क्या होते हैं, मोस्ट न्यूमरस फॉस्फोलिपिड्स मॉलिक्यूल होते हैं जो सेल मेम्ब्रेन में पाए जाते हैं। Phosphoglyceride, the hydroxyl group carbon 1 and carbon 2 of glycerol are esterified to carboxyl group of two fatty acid chain. अभी जैसे मैंने बताया जो कार्बन 1 और कार्बन 2 है ग्लिसरॉल मॉलिक्यूल का, वो क्या होते हैं, उनके पास क्या होता है, कार्बोक्सिल ग्रुप होता है दो फैटी एसिड चेन का, यानी कि वहाँ पे क्या होता है, फैटी एसिड चेन ज्वाइन होती है, ठीक है। कार्बन नंबर थर्ड पे क्या होता है, आपका फॉस्फोरिक एसिड अटैच होता है। When no further addition are made, the resulting component is phosphatidic acid. अगर कोई फर्दर एडिशन ना हो इसके अंदर तो इसका जो रिजल्ट कंपोनेंट होता है वो क्या होता है, फॉस्फोटाइडिक एसिड होता है, द सिंपलेस्ट फॉस्फोग्लिसराइड। ये क्या है, सिंपलेस्ट फॉस्फोग्लिसराइड है, ठीक है। यानी कि अगर हम इसके अंदर और ज़्यादा चेन्स को ऐड ना करें, ठीक है, कार्बन 1 2 3 पे और ज़्यादा हम हैवी फैटी एसिड और अल्कोहल ना लगाए, तो हमारा जो सिंपल फोस्फोटाइडिक, अ, अ, जो कंपोनेंट मिलेगा वो है आपका फोस्फोटाइडिक एसिड, ठीक है। ये क्या, क्या होता है, एक सिंपल फॉस्फोग्लिसराइड होता है। Phosphatidic acid are found in small amount of most natural system. ये क्या होता है, बहुत ही कम अमाउंट में नेचुरल सिस्टम के अंदर पाया जाता है हमारी बॉडी में। The major phosphoglyceride are derived from phosphatidic acid, यानी कि जो मेजर phosphoglycerides होते हैं वो कहाँ से मिलते हैं, वो जो सिंपलेस्ट फॉस्फोग्लिसराइड है उसी से ही मिल करके बनते हैं। जैसे हमने पढ़ा था ना ग्लिसराइड क्या है, सिंपल थ्री, थ्री कार्बन स्ट्रक्चर है, फिर उसी से ही क्या आते हैं, उन्हीं को जोड़ जोड़ के इसमें कार्बन जोड़ जोड़ के हम क्या बनाते हैं और नई नई स्ट्रक्चर्स का फॉर्मेशन करते हैं। इसी तरह से यहाँ पे भी होता है, ठीक है। और इनके बीच में क्या आए जा, क्या पाए जाते हैं, एस्टर बॉन्ड्स पाए जाते हैं phosphate and hydroxyl group of alcohol के अंदर, ठीक है। ये देख लीजिए, यहाँ पे पॉइंट लिखा है ना बच्चा, ये देखिए। The common alcohol moieties of phosphoglyceride are, यानी कि जो कॉमन अल्कोहल हम यूज़ करते हैं इसके अंदर वो होते हैं सेरिन, इथेलोमाइन, कोलिन, ग्लिसरॉल। अभी मैंने दिखाया था ना कोलिन भी यूज़ करते हैं, ग्लिसरॉल एंड इनोसिटोल, ठीक है। If the alcohol is choline, अगर अल्कोहल क्या है, कोलिन है, the phosphoglyceride molecule is called phosphatidyl choline. और जो उसको हम क्या कहेंगे, जो फॉस्फोग्लिसराइड मॉलिक्यूल है उसको हम क्या कहेंगे, फॉस्फोटाइडिल कोलिन कहेंगे, जिसको हम लेसिथिन भी बोलते हैं। अभी मैंने स्ट्रक्चर भी आपको दिखाई थी। इसी तरह से अगर अल्कोहल सेरिन है तो उसको हम क्या बोलेंगे, फॉस्फोटाइडिल सेरिन बोलेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए, इस वाले स्ट्रक्चर में देखिए बच्चा, एक सेकेंड, ये वाले स्ट्रक्चर में, ठीक है। इसमें क्या है, अल्कोहल क्या है, कोलिन है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, फॉस्फोटाइडिल कोलिन, ओके। और इसी का जो दूसरा नाम है वो क्या है, लेसिथिन, लेसिथिन, ठीक है। तो इसको हम लेसिथिन फॉस्फोलिपिड भी बोलते हैं। क्लियर इतनी चीज़, ओके। अब आते हैं टाइप्स ऑफ फॉस्फोग्लिसराइड पे। The phospho amino alcohol is highly hydrophilic. ये जो फॉस्फो अमाइनो अल्कोहल्स होते हैं ये क्या होते हैं, हाईली हाइड्रोफिलिक होते हैं, यानी कि ये वाटर से क्या होते हैं, डरते हैं, ठीक है। दे आर यूज्ड इन, ये बेसिकली यूज कहाँ होते हैं, सेल मेम्ब्रेन बनाने में, इमल्सिफाइंग एजेंट की तरह, micelles formation agent in blood, जो मिसल का फॉर्मेशन होता है, मिशन फॉर्मिंग एजेंट जो होता है ब्लड के अंदर, उसकी तरह भी कौन एक्ट करते हैं, फॉस्फोग्लिसराइड एक्ट करते हैं, ठीक है। दो तरह के ये होते हैं, वन मेड विद कोलिन, एक तो किससे बनता है, कोलिन से बनता है जिसको हम लेसिथिन बोलते हैं, एक जो होता है या तो इथेलोमाइन से बनता है या सेरिन से बनता है जिनको हम सिफेलिन्स बोलते हैं, ठीक है। तो there are the two types of phosphoglyceride, one is made from choline and second one is made from either ethylamines और सेरिन, ठीक है। If one is made by choline then it is called lecithin, and if phosphoglycerides are made from ethylamines और serine this is called cephalin. Okay, clear out इतनी दो तरह के होते हैं बच्चा, उसी अल्कोहल पर बेस्ड करते हैं। क्लियर। यहाँ पे इनके स्ट्रक्चर्स भी दे रखी है, बट बनाने की ऐसी कोई खास ज़रूरत नहीं है। ओके, अब आते हैं प्रॉपर्टीज़ पर। The properties of phospholipid are characterized by a properties of fatty acids. देखो ये किस में यूज़ होता है, ये फॉस्फोलिपिड जो होते हैं हमारी लिप सेल मेम्ब्रेन जो है उसको बनाने के लिए यूज़ होता है, ठीक है। तो इसी के बेसिस पे इसकी प्रॉपर्टीज़ हैं फैटी एसिड चेन और फॉस्फेट और अमाइनो एल्कोहल के बेसिस पर, ठीक है। The long hydrocarbon chain of fatty acid are of course non polar. जो लॉन्ग हाइड्रोकार्बन चेन्स होती हैं वो क्या होती हैं, नॉन पोलर होती हैं। फॉस्फेट ग्रुप पे क्या होता है, नेगेटिव चार्ज होता है and a positive charge nitrogen to make this group ionic, ठीक है। नेगेटिव चार्ज होता है ऑक्सीजन पे और पॉजिटिव चार्ज होता है नाइट्रोजन पे, जिसकी वजह से ये जो ग्रुप है वो क्या बन जाता है, आयनिक बन जाता है, ठीक है। इन एडिशन देयर आर, ये नाइट्रोजन कहाँ से आया ये समझ में आ रहा है आपको? ये जब आप वहाँ पे देखोगे ना फॉस्फेट के साथ नीचे जो जुड़ा हुआ है अमाइनो एल्कोहल, तो जो अमाइनो एल्कोहल जुड़ा हुआ है तो उसी से क्या आ रहा है, ये पॉजिटिव चार्ज आ रहा है। वहीं पे क्या है, नाइट्रोजन प्रेजेंट है और नाइट्रोजन से ही क्या आता है, पॉजिटिव चार्ज आता है, जिसकी वजह से ग्रुप जो होता है आयनिक बन जाता है, यानी कि फॉस्फेट की वजह से आपको नेगेटिव चार्ज मिल जाएगा और अमाइनो एल्कोहल की वजह से पॉजिटिव चार्ज मिल जाएगा जो कि उसके नाइट्रोजन पर होगा, ठीक है, क्लियर। और यही क्या बनाते हैं, एस्टर बॉन्ड्स बनाते हैं। In addition there are other oxygen of the ester groups which make whole end of molecule strongly ionic and polar. और इसी वजह से क्या आता है, ये क्या होता है, स्ट्रांगली आयनिक और पोलर बनते हैं। Phospholipids are major component of lipid bilayer of cell membrane. क्या होते हैं, मेजर कंपोनेंट्स होते हैं lipid bilayer of cell membrane के। दो तरह के कॉमन फॉस्फोलिपिड्स पाए जाते हैं, लेसिथिन और सिफेलिन। लेसिथिन कब बनता है, जब हम कोलिन को यूज़ करते हैं। सिफेलिन कब बनता है, जब हम सेरिन और इथेलोमाइन को यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये क्या प्रॉपर्टीज़ है जिसमें हमने देखा कि किस तरह से पोलर और नॉन पोलर होता है। इनका जो पोलर होता है वो उनका हेड होता है और नॉन पोलर क्या होती है, इनकी टेल होती है। तो ये हाइड्रोफिलिक और हाइड्रोफोबिक दोनों तरह के होते हैं phosphoglycerides. अब आते हैं फंक्शंस पर। One of the main function of glycerophospholipid is to serve as a structural component of biological membrane, ठीक है। इसका जो एक मेन फंक्शन होता है ग्लिसरोफॉस्फोलिपिड का, वो क्या है कि ये क्या है, स्ट्रक्चरल कंपोनेंट है बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन का। They are amphipathic in nature. ये क्या होते हैं, एम्फीपैथिक होते हैं नेचर के अंदर। It derives formation of lipid bilayer structure of membrane, ठीक है। इसी वजह से क्या होता है, लिपिड बाई लेयर जो होते हैं स्ट्रक्चर ऑफ मेम्ब्रेन, उसका फॉर्मेशन होता है। एम्फीपैथिक का मतलब क्या है, both polar and non polar. अभी हमने प्रॉपर्टीज में पढ़ा ना किस तरह से पोलर हेड बनते हैं, किस तरह से नॉन पोलर हेड बनते हैं, किस वजह से नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज आता है, किस तरह से ये आयनिक बनते हैं, ठीक है। तो वही इसकी प्रॉपर्टीज थी। अब नेक्स्ट है एग्जाम्पल ऑफ फॉस्फोग्लिसराइड। फर्स्ट इसमें एग्जाम्पल प्लाज्मेलोजन। प्लाज्मेलोजन एक तरह का क्या होता है, फॉस्फोग्लिसराइड होता है।
The first carbon of glycerol has hydrocarbon chain. इसमें क्या होता है, जो फर्स्ट कार्बन होता है ग्लिसरॉल का उसके ऊपर क्या होती है, हाइड्रोकार्बन चेन होती है, अटैच होती है जो ईथर से, नॉट एस्टर, ठीक है। The linkage are more resistant to chemical attack. इसकी वजह से क्या होता है, ये लिंकेज जो है मोर रेजिस्टेंट होता है केमिकल अटैक की वजह से then ester linkage. The second central carbon atom has a fatty acid linked by an ester. First वाला तो ईथर से जॉइंट होगा, सेकंड वाला एस्टर बॉन्ड से जॉइंट होता है, ठीक है, और थर्ड वाले कार्बन पे क्या होता है, इथेलोमाइन और कोलिन होते हैं, ठीक है, फॉस्फेट एस्टर्स जो होते हैं बेसिकली फॉस्फेट ग्रुप के साथ वहाँ पे क्या होता है, एस्टर बॉन्ड बना करके अल्कोहल जॉइन होता है थर्ड वाले पे। इसमें चेंज हमें कहाँ देखने के लिए मिला, कार्बन नंबर वन पर। कार्बन नंबर वन पे बेसिकली क्या हो रहा है, जो हाइड्रोकार्बन चेन लगी हुई है उसके बीच में ईथर बॉन्ड है, ठीक है, वहाँ पे क्या है, हाइड्रोकार्बन चेन है। सेकंड में फिर फैटी एसिड की चेन है, थर्ड में क्या है आपका फॉस्फेट के साथ अल्कोहल जुड़ा हुआ है जिसमें एस्टर लिंकेज है, ठीक है। ये कंपोनेंट्स होते हैं, की कंपोनेंट्स होते हैं मेम्ब्रेन और मसल्स और नर्व्स के, ठीक है। इसी तरह से फोस्फो फॉस्फेटाइडेट्स, फॉस्फोटाइडेट्स ये भी लिपिड्स होते हैं, दे, uh, इन विच ये भी phosphoglycerides के ही लिपिड्स होते हैं। इनमें दो कार्बन एटम होते हैं ग्लिसरॉल के, ठीक है, आर फैटी एसिड एस्टर्स, जिस, जिनके साथ क्या होता है, फैटी एसिड एस्टर ज्वाइन होता है, और थर्ड पे क्या होता है, फॉस्फेट एस्टर बॉन्ड के साथ अमाइनो अल्कोहल ज्वाइन होता है, ठीक है। There is a negative charge on phosphate, तो यहाँ पे क्या होता है, नेगेटिव चार्ज होता है फॉस्फेट पे। ये देखो जो मैंने प्रॉपर्टीज में समझाया था ना, यहाँ पे वो डीपली आपको समझ में आ जाएगा। नेगेटिव चार्ज किस पे होता है, फॉस्फेट पे होता है। इन केस ऑफ कोलिन और सेरिन, कोलिन और सेरिन के केस में क्या होता है, positive quaternary ammonium ion present होता है, ठीक है, जिसकी वजह से serine also have negative carboxylate group, serine के पास नेगेटिव कार्बोक्सिल, कार्बोक्सिलेट ग्रुप होता है, ठीक है। यानी कि जो कोलिन और सेरिन है, इनमें से सेरिन के पास नेगेटिव कार्बोक्सिलेट ग्रुप भी होता है और positive carboxylate sorry positive quaternary ammonium ion भी होता है, ठीक है। अब यहाँ पे सिंपल सी बात जो आपको समझने ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं होता है, फॉस्फेट की वजह से नेगेटिव चार्ज मिलेगा, क्वाटरनरी अमोनियम आयन, जो अमोनियम आयन पे जो नाइट्रोजन है उसकी वजह से पॉजिटिव चार्ज मिलता है, ठीक है। तो ये नेगेटिव और पॉजिटिव की वजह से, इस वजह से क्या होता है, इनके हेड पर क्या आ जाता है, ओवरऑल चार्ज आ जाता है, जिसकी वजह से हेड का जो पोर्शन है, ठीक है, तो फॉस्फेट एस्टर पोर्शन, जो फॉस्फेट एस्टर पोर्शन है, हेड जो है वो क्या होता है, हाइड्रोफिलिक होता है, ठीक है, उस पर क्या होता है, नेगेटिव चार्ज होता है, नेगेटिव और positive charge. Where the remainder of molecule the fatty acid tail, और जो फैटी एसिड की टेल जो होती है वो क्या होती है, हाइड्रोफोबिक होती है, ठीक है। यानी कि जो हेड वाला पोर्शन है जिसपे ओवरऑल चार्ज प्रेजेंट है, फॉस्फेट का भी और अमाइनो अल्कोहल का भी, नेगेटिव और पॉजिटिव, ठीक है, वो चार्ज हो चुका है, उसको हम बोलते हैं हाइड्रोफिलिक। और जो टेल होती है, जो पीछे की जो टेल बची हुई है जिसमें दो फैटी एसिड अटैच है, ग्लिसरॉल के कार्बन नंबर वन और टू पे जो फैटी एसिड अटैच हैं, वो क्या होते हैं, हाइड्रोफोबिक होते हैं, ठीक है। They are important components of formation of lipid bilayer. Lipid bilayer को बनाने के लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है आपका फॉस्फोटाइडेट्स। इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं, phosphatidylethylamines, phosphatidylcholine are other phospholipids are examples of phosphatidates. ये क्या होता है, फॉस्फोटाइडेट्स होते हैं। अभी मैंने आपको बताया था कोलिन है तो फॉस्फोटाइडिल कोलिन बन जाएगा और आपका एथिलोमाइंस है तो एथिलोमाइंस बन जाएगा, ठीक है। So this one last slide. अब नेक्स्ट क्या है, फॉस्फोटाइडिल कोलिन्स। फॉस्फोटाइडिल कोलिन्स क्या होते हैं, ये क्या, इनको हम क्या बोलते हैं, लेसिथिन भी बोलते हैं। बेसिकली ये प्रेजेंट होते हैं हमारे ब्रेन एंड नर्व सेल्स में, नर्व टिश्यूज में, ठीक है। अदर ग्लाइस, अदर फॉस्फोलिपिड्स क्या होते हैं, बेसिकली ग्लाइकोलिपिड्स होते हैं। ग्लाइकोलिपिड्स इंक्लूड करते हैं फॉस्फोटाइडिल शुगर्स को। ग्लाइको का मतलब ही क्या है, शुगर है, लिपिड का मतलब लिपिड है, ठीक है। तो इसमें क्या हो गया, आपकी कार्बोहाइड्रेट्स का अटैचमेंट होता है, शुगर का अटैचमेंट होता है, ठीक है। Where the alcohol functional group is a part of carbohydrate. इसमें क्या होता है, phosphatidyl group where the alcohol जो होता है इसका, यानी कि जो अल्कोहल है वो फंक्शनल ग्रुप होता है कार्बोहाइड्रेट के पार्ट का, ठीक है। Phosphatidyl sugars are present in plants and certain micro organism. जो फॉस्फोटाइडिल शुगर्स होती हैं ये प्लांट्स में और सर्टेन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के अंदर प्रेजेंट होती हैं। और carbohydrate is very hydrophilic due to large number of hydroxyl group present, ठीक है। इनके पास क्या होता है, लार्ज नंबर में हाइड्रोक्सिल ग्रुप होने की वजह से ये क्या होते हैं, हाइड्रोफिलिक होते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर भी क्या थे, टेल में जो फैटी एसिड की टेल होती है, ठीक है, ये क्या होती है आपकी हाइड्रोफी हाइड्रोफोबिक होती है, और जो आपका ये हेड होता है वो हाइड्रोफिलिक होता है, ठीक है। इसी तरह से जो कार्बोहाइड्रेट जो होते हैं वो ज़्यादातर क्या होते हैं, हाइड्रोफिलिक होते हैं, क्योंकि उनके पास क्या है, हाइड्रोक्सिल ग्रुप बहुत ज़्यादा है, ठीक है। ये क्या चार्ज्ड मॉलिक्यूल्स होते हैं। Okay, so that's all for today. और जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है बायोलॉजिकल फंक्शंस के लिए, basically phosphatidyl sugars. Okay, so that's all for today. इसमें आपका ये जो चैप्टर है, सॉरी ये जो टॉपिक है आपका phosphoglycerides, ये कंप्लीट होता है, ठीक है। किस तरह से ये बिल्डिंग ब्लॉक की तरह काम करता है। बेसिकली बिल्डिंग ब्लॉक का मतलब ही क्या था यहाँ पर, लिपिड जो, जो आपकी सेल मेम्ब्रेन है उसको बनाने में किस तरह से ये हेल्प करता है, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें हम इसमें डिस्कस भी कर चुके हैं। पूरा अगर क्वेश्चन आपका आता है, फॉस्फोलिपिड बताइए, स्ट्रक्चर बताइए, ये बताइए, तो वो पूरे क्वेश्चंस में अगर आप ये लिख के आएंगे दैट इज़ इनफ, ठीक है, इनफ है, ये बहुत इनफ है।
ओके, तो यहाँ पे आपको पता ही चल जाएगा यहाँ पे कि किस तरह से बिल्डिंग ब्लॉक का काम करता है। ओके, क्योंकि स्ट्रक्चर लिपिड होता है और मिक्सचर होता है लॉन्ग एसिड और मीडियम चेन फैटी एसिड्स का। दो इसके अंदर फैटी एसिड चेन होती है, एक फॉस्फेट और उसके साथ अमाइनो अल्कोहल अटैच होता है, जिसकी वजह से क्या होता है, लिपिड्स जो सेल मेम्ब्रेन जो है उसके फॉर्मेशन में ये हेल्प करता है। ठीक है, यानी कि phosphoglycerides मिल करके, ठीक है, फॉस्फोग्लिसराइड के मॉलिक्यूल मिल करके क्या बनाते हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ये इस तरह से जुड़ जाते हैं। ठीक है, ये इनका टेल हो जाती है। ओके, ये क्या हुआ हेड पोर्शन, ये क्या हुआ tail portion. Okay, clear out. चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।